हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आप सभी का 2024 में होने वाले बोर्ड एग्ज़ाम के लिए ये प्रश्न पत्र बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। देखिए फ्रेंड्स, आज हम कक्षा 10 के गणित का जो वायरल पेपर हुआ है, इस वायरल पेपर का यहाँ पे संपूर्ण हल देखेंगे। फ्रेंड्स, आपका जो प्रश्न पत्र आने वाला है टोटल 70 नंबर का पूर्णांक रहेगा, ठीक है। इसमें आपको जो समय मिलेगा तीन घंटा पंद्रह मिनट का प्रश्न पत्र को हल करने का समय मिलता है, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स, आपको कुछ निर्देश दिया होता है, जब आपको प्रश्न पत्र मिले तो उस निर्देश को आपको पढ़ना अनिवार्य होता है। देखिए इसमें क्या होता है आपका कि प्रारंभ के जो पंद्रह मिनट रहता है फ्रेंड्स, आपको प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए समय दिया जाता है, ठीक है। यानी कि आप पंद्रह मिनट तक प्रश्न पत्र को ध्यानपूर्वक पढ़ना रहता है। फिर इसके बाद फ्रेंड्स आपको कुछ सामान्य निर्देश दिया रहेगा, उस सामान्य निर्देश को आप पंद्रह मिनट में अच्छे प्रकार से पढ़ लीजिएगा और समझ लीजिएगा। देखिए फ्रेंड्स, आपका पहला निर्देश रहेगा कि सभी प्रश्न करना अनिवार्य है, जितना भी प्रश्न आपको देगा फ्रेंड्स वो आपको हल करना है। फ्रेंड्स इसके बाद देखिए आपका क्या है, दूसरा निर्देश आपके लिए रहेगा कि इस प्रश्न पत्र में दो खंड रहेंगे, ठीक है। अब वो दो खंड कौन से रहेंगे उसको देखते हैं। तीसरा है, इसमें खंड अ रहेगा जिसमें 20 अंक का आएगा और ये बीसों प्रश्न जो रहेंगे आपके बहुविकल्पी रहेंगे, ठीक है, जिनके उत्तर ओ एम आर सीट पर देना है। तो फ्रेंड्स आपके बोर्ड के एग्ज़ाम में आपको ओ एम आर सीट मिलेगा, ठीक है, उस पर आपको इस 20 प्रश्नों का आंसर देना रहेगा, ठीक है फ्रेंड्स। अब देखिए चौथा आपका निर्देश है कि ओ एम आर पर उत्तर अंकित किए जाने के पश्चात आपको उस पर काटना नहीं है, उस पर इरेजर का प्रयोग या वाइटनर का प्रयोग भूल कर भी नहीं करना है, ठीक है। यदि एक बार आप ओ एम आर सीट को भर दिए तो उस पर आपको ओ एम आर सीट को न काटना है, न उस पर इरेजर का प्रयोग और वाइटनर का प्रयोग नहीं करना है, इसको आप ध्यान दीजिएगा, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स, पाँचवा नंबर का निर्देश आपका है कि दूसरे खंड जो रहेगा फ्रेंड्स, आपका जो दूसरा वाला खंड है फ्रेंड्स, उसमें 50 अंक वर्णनात्मक प्रश्न रहेगा। इसके लिए आपको उत्तर पुस्तिका मिलेगा, उस उत्तर पुस्तिका पर आपको 50 नंबर का जो रहेगा उसका उत्तर देना रहेगा, ठीक है। अब देखिए छठवां नंबर का है कि इस खंड में कुल कितने रहेंगे फ्रेंड्स, कुल 5 प्रश्न रहेंगे। देखिए सातवां क्या निर्देश रहेगा आपके लिए कि प्रत्येक प्रश्न के प्रारंभ में स्पष्टता लिख दिया गया है कि उसके कितने खंड करने, इसीलिए आपको बोलना है कि निर्देश आपको पढ़ना बोर्ड के एग्जाम में बहुत ज़्यादा जरूरी होता है, ठीक है फ्रेंड्स। अब देखिए फ्रेंड्स, आपका आठवां नंबर का है कि प्रश्नों के अंक उनके सम्मुख अंकित है, यानी कौन सा प्रश्न कितने नंबर का रहेगा। प्रथम प्रश्न से आरंभ कीजिए कीजिए और अंत तक करते जाइए, उस पर समय नष्ट मत कीजिए। कहने का मतलब है फ्रेंड्स कि जिस प्रश्न का आंसर आपको आ रहा है उसको कीजिए, नहीं आ रहा तो उसको छोड़ के अगले प्रश्न को आप हल करना है। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ तक आपका टोटल निर्देश था, आप पहले से निर्देश जानते रहेंगे तो बोर्ड के एग्जाम में आपको किसी प्रकार का प्रॉब्लम नहीं होगा।
अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ से अब स्टार्ट करते हैं इसको हल करना। यहाँ पे फ्रेंड्स आपका है खंड अ, जिसमें आपको 20 बहुविकल्पी प्रश्न रहेगा, 20 प्रश्न दिए जाएंगे और एक एक नंबर का रहेगा। इस प्रकार से 20 अंक का खंड अ में प्रश्न है। अब देखिए यहाँ पे पहला प्रश्न आपका है फ्रेंड्स कि एक परिमेय संख्या का दशमलव प्रसार सदैव होता है। इस प्रकार से आपके सामने चार ऑप्शन मिलेगा, दो ऑप्शन है, अभी दो ऑप्शन आपको दिखा रहे हैं। तो फ्रेंड्स देखिए आपको जो होता है परिमेय संख्या का दशमलव प्रसार कैसा होता है, अशांत होगा या शांत होगा। तो फ्रेंड्स हमेशा याद रखिएगा कि परिमेय संख्या का जो दशमलव प्रसार होता है वो कैसा होता है, शांत होता है। तो इस प्रश्न का सेकेंड वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए दूसरे नंबर का सवाल है फ्रेंड्स कि एक शून्यतर परिमेय संख्या और एक अपरिमेय संख्या का गुणनफल होता है। ऑप्शन है सदैव अपरिमेय संख्या होगा या सदैव परिमेय संख्या होगा, परिमेय या अपरिमेय संख्या होगा, एक होगा। देखिए फ्रेंड्स इस वीडियो का आप लास्ट तक देखें, हम प्रत्येक प्रश्न को आपको हल करके और सरल भाषा में समझाएंगे, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स आपको इस प्रकार से जब ऑप्शन मिले तो इसमें देखा कीजिए, यदि अपरिमेय संख्या दिया है तो यदि उसमें गुणनफल कर रहे हैं, भाग कर रहे हैं, तो आप ध्यान दीजिएगा कि अपरिमेय संख्या का गुणनफल जो होता है सदैव सदैव क्या होता है, अपरिमेय संख्या होता है। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, पहले वाला। तो परिमेय संख्या में फ्रेंड्स यदि अपरिमेय संख्या का गुणनफल करेंगे तो आपका क्या हो जाएगा, अपरिमेय। जैसे आप परिमेय संख्या दो ले लीजिए, अपरिमेय संख्या तीन ले लीजिए, करड़ी में तीन, इसका गुणा करेंगे तो क्या हो जाएगा, दो करड़ी में तीन होगा, तो क्या हो जाएगा आपका अपरिमेय संख्या ही होगा। तो इसका सही जवाब आपका पहले वाला हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स तीसरा नंबर का सवाल है कि रेखाओं यक्स बराबर जीरो और दो यक्स प्लस तीन वाई बराबर बारह का प्रतिच्छेद बिंदु होगा। देखिए फ्रेंड्स इस प्रश्न को आप कैसे हल करेंगे। देखिए आपका जो यहाँ पे दिया है कि दो एक्स प्लस तीन वाई बराबर कितना दिया है, बारह दिया है। यहाँ पे यक्स का मान दिया है, देखिए दो गुणे यक्स के जगह कितना रखेंगे, जीरो रखेंगे, प्लस तीन वाई बराबर कितना हो जाएगा, बारह होगा, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स दो का जीरो में करेंगे तो जीरो प्लस तीन वाई बराबर कितना हो जाएगा, बारह। वाई का मान क्या, वाई बराबर कितना हो जाएगा, बारह बटा के तीन, इसके नीचे आएगा तीन, देखिए तीन के तीन, तीन चौको बारह, चार बार में तो वाई बराबर कितना हुआ, चार। तो फ्रेंड्स आपको पता होगा कि निर्देश निर्देशांक को कैसे लिखते हैं, यक्स कामा वाई लिखते हैं। यहाँ पे यक्स का मान कितना है, देखिए यक्स का मान पहले से दे चुका है जीरो, तो यक्स का मान कितना रखेंगे जीरो, और वाई का मान चार है तो वाई का मान चार रख लीजिए। या निर्देशांक कितना हुआ, जीरो कामा चार। अब देखिए फ्रेंड्स जब ऑप्शन देखेंगे तो इसके बहुत निकटवर्ती दिया है, देखिए चार कामा जीरो दिया, आप मिस्टेक कर सकते हैं, इसीलिए ऑप्शन को ध्यान से पढ़ा जाता है। यहाँ जीरो कामा चार दिया है, यहाँ जीरो कामा माइनस चार, यहाँ माइनस कामा माइनस चार कामा जीरो, तो कौन सा ऑप्शन सही होगा, सेकंड वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। इस चीज़ को आप ध्यान दीजिएगा। अब देखिए फ्रेंड्स आपका चौथा नंबर का सवाल है। अब देखिए चौथे नंबर के सवाल को कैसे हल करेंगे।
आपको बताते हैं। देखिए कहा है कि वह सबसे बड़ी संख्या, यहाँ पे ध्यान दीजिए क्या पूछा है, वह वह सबसे बड़ी संख्या है जिससे सत्तर और एक एक सौ पच्चीस को विभाजित करने पर क्रमशः आपका शेषफल बचता है पाँच और आठ। तो पूछ रहा है कि आपका वह संख्या कौन सा होगा। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे आपको बताते हैं, यहाँ ध्यान दीजिएगा आप, जब यहाँ पे आपसे सबसे बड़ी संख्या पूछेगा तो इसका मतलब होता है कि उसका एच सी एफ निकालना होता है। एच सी एफ आप निकालेंगे कैसे, तो देखिए आपका दिया है सत्तर और कितना दिया है एक सौ पच्चीस। अब इसमें से देखिए क्रमशः बच रहा है पाँच से, तो पाँच को इसमें से घटा लीजिए, आठ बच रहा है तो आठ को इसमें से घटा लीजिए, घटाइए कितना होगा, ये पैंसठ होगा, ये कितना होगा एक सौ सत्रह, यानी पैंसठ और सत्रह का एच सी एफ निकाल दीजिए। देखिए फ्रेंड्स कैसे होगा, पैंसठ का भाग देंगे एक सौ सत्रह में, एक बार में जाएगा तो यहाँ पर लिखेंगे पैंसठ, एच सी एफ निकाल के बता रहे हैं, सात में से पाँच गया दो और ग्यारह में छः गया पाँच। अब बावन का भाग किस में देंगे फ्रेंड्स, पैंसठ में, चलिए दीजिए। देखिए फ्रेंड्स इसका भाग देंगे तो कितना होगा आपका, एक बार जाएगा, ठीक है, यहाँ हो जाएगा आपका बावन। अब भाग दीजिए, पाँच में से दो गया कितना होगा तीन, छः में से पाँच गया एक, तेरह, तेरह का भाग बावन भी दीजिए, तेरह चौको बावन, ठीक है, कट जाएगा। जिस संख्या से कटेगा वही आपका एच सी एफ होगा, वह बड़ी से बड़ी संख्या क्या है होगा आपका तेरह, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा तेरह होगा, पहला वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अब देखिए फ्रेंड्स इसको ट्रिक से भी आप हल कर सकते थे, तो इसमें से आप उस संख्या का भाग देते जिससे आपका पैंसठ भी और दोनों संख्या सत एक सौ सत्रह दोनों संख्या जिस संख्या से कटता वही संख्या आपका आंसर होता। तो कौन किससे कटता, तेरह का भाग देते पैंसठ कटता और तेरह का भाग देने पर एक सौ सत्रह, तो इसका आंसर बिना हल किए भी आप बता सकते थे कि तेरह होगा। चलिए फ्रेंड्स अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। आपका पांचवा नंबर का सवाल है। देखिए फ्रेंड्स इस सवाल को आप कैसे हल करेंगे, देखिए यहाँ पे पूरा हल करके बताते हैं। समीकरण दो एक्स प्लस ए वाई बराबर एक तथा तीन एक्स माइनस पाँच वाई बराबर सात का कोई भी हल नहीं है होगा यदि ए का मान, यानी यहाँ पे देखिए कोई भी हल नहीं पूछा है। अब देखिए ए का मान ज्ञात करना कैसे ज्ञात करेंगे, यहाँ पे ध्यान दीजिए फ्रेंड्स, जब आप इसका तुलना करेंगे तो आपको पता है कि जैसे यहाँ पे दो एक्स प्लस ए वाई बराबर एक होता है, तो इसको आप A X one A one X से A one X B one Y बराबर सी वन, इस तरह से तुलना करें तो ए वन का मान कितना हो जाएगा दो, बी वन का मान कितना होगा ए और सी वन का मान कितना होगा एक हो जाएगा, ठीक है। इसी तरह इस समीकरण को देखिए तीन एक्स माइनस पाँच वाई बराबर सात है, इसको तुलना कीजिए A two X plus B two Y बराबर सी टू, तुलना करेंगे तो ए टू का मान कितना हो जाएगा, देखिए तीन होगा, बी टू का मान कितना होगा पाँच होगा और सी टू का मान कितना हो जाएगा सात, यानी कि इसके ऊपर वाली संख्या होता है फ्रेंड्स, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स इतना लिखने के बाद आपको क्या करना है कि यहाँ आपका है कोई हल नहीं, इसका कंडीशन क्या होता है कोई हल नहीं का, देखिए इस तरह लिखिएगा कोई हल नहीं। जब इस तरह कोई हल नहीं होता है तो इसका जब आप लिखेंगे देखिए क्या होता है, ए वन बटा के ए टू बराबर बी वन बटा के बी टू बराबर सी वन बटा के सी टू। देखिए फ्रेंड्स जब कोई हल नहीं होता है तो ये क्या होता है, ए वन बटा के ए टू बराबर बी वन बटा के बी टू, ये इज नॉट सी वन बटा के सी टू, ये कंडीशन होता है। ये कंडीशन आप जानते रहेंगे तभी इस सवाल को लगा सकते हैं, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स ए वन का मान दो है, ए टू का मान कितना है तीन है, तो तीन कर लीजिए। बी वन का मान कितना है ए है, बी टू का मान कितना है फ्रेंड्स पाँच है, इज नॉट सी वन का मान कितना रख लीजिए एक, सी टू का मान कितना है सात। देखिए बराबर नहीं तो इस बार इधर से मतलब नहीं, हमको सिर्फ ए का मान ज्ञात करना है ना। तो देखिए यहाँ पे क्या कीजिए, यहाँ पे देखिए बी टू का मान माइनस है फ्रेंड्स, माइनस पाँच है ना। देखिए माइनस पाँच है तो माइनस पाँच रखेंगे तो यहाँ पे माइनस आएगा। तीन गुणा कर लीजिए तो पाँच के इधर करेंगे पाँच दुना के दस, माइनस पाँच दस बटा के तीन। ए का मान कितना हुआ आपका, ए का मान हुआ माइनस दस बटा के तीन। तो इसका सही जवाब क्या होगा, माइनस दस बटा के तीन। देखिए कहाँ पे ऑप्शन दिया है, तो तीसरा वाला देखेंगे तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, तीसरा वाला फ्रेंड्स करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स छठवां नंबर का सवाल क्या है आपका, छठवां नंबर को ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पर लिखा है द्विघात समीकरण दो एक्स स्क्वायर माइनस चार एक्स प्लस तीन बराबर जीरो के बारे में निम्न कथनों पर विचार कीजिए। अब देखिए फ्रेंड्स इस सवाल को पहले हल कीजिएगा। देखिए यहाँ विविक्तीकरण के बारे में पूछा है ना, तो देखिए विविक्तीकरण को किससे दिखाते हैं, पहले इसको लिखिए फिर इसके बाद बताते हैं। देखिए दो एक्स स्क्वायर माइनस चार एक्स प्लस तीन बराबर जीरो, इसको तुलना कीजिए जैसे द्विघात समीकरण है तो द्विघात समीकरण A x square plus B x plus C बराबर जीरो, इससे जब तुलना करेंगे तो ए का मान कितना होगा दो और बी का मान कितना हो जाएगा, देखिए माइनस है चार है तो माइनस चार और सी का मान तीन है तो तीन कर लीजिए। देखिए विव्यक्तिकरण को डी से दिखाते हैं, डी बराबर क्या होता है B square minus four A C, पहले निकालिए इसको फिर इसके बाद बताते हैं। देखिए बी का मान कितना है माइनस चार, माइनस चार का स्क्वायर कर लीजिए, माइनस चार गुणे ए की जगह कितना है दो और सी की जगह तीन, देखिए चार चौको सोलह, ये कितना चार दूना क्या आठ त्रिके चौबीस, ठीक है। अब देखिए घटाएंगे चौबीस में सोलह तो माइनस आठ बचेगा। देखिए माइनस आने का मतलब क्या हुआ फ्रेंड्स कि डी का मान जो है किससे जीरो से कम हो गया, यही होता है। और देखिए माइनस जब आता है तो फ्रेंड्स इसका मतलब होता है कि जो मूल होता है ना, मूल वास्तविक नहीं है, इसका मतलब ये होता है कि मूल वास्तविक नहीं है। माइनस आने का मतलब होता है कि मूल वास्तविक नहीं है। तो इसका देखिए अब ऑप्शन को पढ़िए, जब ऑप्शन को पढ़ेंगे देखिए मूल वास्तविक नहीं तो इसका सही जवाब क्या होगा बी वाला। जब ए वाला को पढ़ेंगे फ्रेंड्स दिए गए समीकरण विविक्तीकरण शून्य से कम है, तो देखिए ये शून्य से कम तो है, लेकिन फ्रेंड्स यदि ऑप्शन में ये वाला देखिए आपका क्या हो सकता है, ये ए वाला भी हो सकता है, यानी ए और बी दोनों इसका करेक्ट होगा। तो चलिए अब देखते हैं फ्रेंड्स अगले प्रश्न को। देखिए छठवां नंबर का सवाल के ऑप्शन को देखते हैं फ्रेंड्स। जब यहाँ पे ऑप्शन देखेंगे, देखिए ऑप्शन क्या दिया, अभी आपका हल किए तो क्या आया था, ए और बी दोनों सही था, तो इसका सही जवाब क्या होगा, ए वाला पहले वाला सही हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए सातवें नंबर का देखते हैं हल।
ए ओ बी सी एक आयत है, ठीक है, जिसके तीन शीर्ष क्रम से दिया, ए का मान जीरो कमा तीन, ओ का मान दिया जीरो कमा तीन, बी का मान दिया पाँच कमा जीरो, तो इसका विकर्ण पूछ रहा है। देखिए इस सवाल को आप कैसे लगाएंगे, देखिए आपको बताते हैं। देखिए फ्रेंड्स इस प्रकार से इसका एक आयत बना लीजिए, ये आपका एक आयत है। ए देखिए ओ दिया है तो ओ बी सी इस तरह क्रम से लिख लिए। लिखने के बाद फ्रेंड्स देखिए ए का मान दिया जीरो कमा तीन, ओ का दिया है जीरो कमा तीन, इसका पाँच कमा जीरो दिया है। अब यहाँ पे विकर्ण पूछ रहे हैं, देखिए विकर्ण का मतलब होता है आमने सामने के शीर्ष को मिलाया जाता है तो विकर्ण होता है। ये ए बी हुआ, ए बी होने का मतलब इसकी ए बी के बीच की दूरी ज्ञात करेंगे तो विकर्ण पता चल जाएगा। देखिए ये एक्स वन मान लीजिए, ये वाई वन है, ये एक्स टू है, ये वाई टू है। अब यहाँ पे ए बी के बीच की दूरी, ए बी के बीच की दूरी फार्मूला रखिए बस। देखिए क्या होता है, X one minus X two का whole square, Y one minus Y two का होल स्क्वायर, यही दो बिंदु के बीच की दूरी का फार्मूला होता है। यहाँ मान रख लीजिए, एक्स वन का मान है जीरो माइनस पाँच का स्क्वायर, वाई वन का मान तीन और माइनस जीरो का स्क्वायर। देखिए अब यहाँ से पाँच में से घटाएंगे माइनस पाँच, माइनस पाँच की स्क्वायर करेंगे तो पचास पच्चीस होगा, तीन का देखिए तीन में जीरो का तीन, तितली के नौ हो जाएगा। अभी कितना हो जाएगा चौंतीस, जोड़ेंगे चौंतीस। अब देखिए कड़ी में चौंतीस ऑप्शन में देखते हैं कड़ी में चौंतीस दिया है कि नहीं, तो जब यहाँ पे फ्रेंड्स देखेंगे आप कड़ी में चौंतीस तो इसका कौन सा सही जवाब होगा, तीसरे वाला सही हो जाएगा, ठीक है। अब चलिए फ्रेंड्स अगले नंबर के सवाल को हल करते हैं। देखिए आपके सामने अगला नंबर का सवाल है आठवां नंबर का। देखिए आठवां नंबर का है क्या, यदि समीकरण x square plus k x minus पाँच बटा के चार बराबर जीरो का एक मूल एक बटा, देखिए मूल देने का मतलब ये एक्स का मान देता है, एक्स का मान एक बटा के दो है तो के का मान ज्ञात कीजिए। देखिए इस सवाल को कैसे हल करेंगे फ्रेंड्स, यहाँ पे देखिए आपका x square plus k x minus पाँच बटा के चार है बराबर जीरो, यक्स का मान एक बटा के दो है तो यहाँ पे यक्स की जगह पर रख लीजिए। देखिए यक्स की जगह एक बटा के दो का स्क्वायर कर लीजिए प्लस के गुणे यक्स की जगह पे एक बटा के दो माइनस पाँच बटा के चार, इसी को बस हल करना है फ्रेंड्स। यदि आप हल कर लेंगे तो ये आपका आंसर मिल जाएगा। देखिए इसका स्क्वायर करेंगे एक बटा के चार हो जाएगा, के का करेंगे के बटा के दो हो जाएगा माइनस पाँच बटा के चार हो जाएगा, ठीक है। अब अंक वाला को पहले हल कर लीजिए। देखिए एक बटा के चार है माइनस पाँच बटा के चार है, तो आधार बराबर आता है तो घटा देंगे तो पाँच में से एक घटाएंगे तो माइनस चार बटा कितना हो जाएगा, चार हो जाएगा, प्लस के बटा के दो हो जाएगा बराबर जीरो, ये चार से चार कट जाएगा माइनस एक हो जाएगा प्लस के बटा के दो हो जाएगा बराबर जीरो। अब पक्षांतर कर लीजिए फ्रेंड्स, तो देखिए के बटा के दो होगा, एक को पक्षांतर करेंगे तो इधर आके प्लस एक हो जाएगा। अब तिरिया गुणा के बराबर दो के एक में करेंगे गुणा तो कितना हो जाएगा फ्रेंड्स, देखिए दो का एक में करेंगे दो हो जाएगा, तो के का मान कितना आया आपका दो, और यही आपका पूछा है कि के का मान कितना होगा तो के का मान कितना आ रहा है दो, तो इसका सही जवाब पहले वाला हो जाएगा, इसलिए के का मान प्लस में आया है तो आप प्लस में ही बताएंगे, ठीक है। तो इसका जवाब कौन सा होगा, सेकेंड वाला, फर्स्ट वाला सही हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड्स अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। आपका अगला नंबर का सवाल है नौवां नंबर का, चलिए यहाँ पे देखिए।
कि दो समरूप त्रिभुज होते हैं। तो देखिए दो समरूप त्रिभुज में क्या होता है, इन यदि इनके संगत कोण बराबर हो, यदि इनके संगत भुजा एक ही अनुपात में हो, उपयुक्त दोनों या इनमें से कोई नहीं। देखिए फ्रेंड्स, दो त्रिभुज तभी समरूप होते हैं जो उनके संगत कोण बराबर होते हैं और उनकी संगत भुजाओं का अनुपात बराबर होता है। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, तीसरा वाला सही जवाब हो जाएगा। अब फ्रेंड्स दसवें नंबर के सवाल को देखते हैं और इसे हल करके भी बताते हैं दसवें नंबर के सवाल को। देखिए फ्रेंड्स, कहा यदि एक समकोण त्रिभुज एबीसी में कोण सी नब्बे अंश है, ए सी तीन सेंटीमीटर और बी सी चार सेंटीमीटर, तो बिंदु सी से जाने वाली माध्यिका की माप। अब देखिए फ्रेंड्स, इस सवाल को पहले समकोण त्रिभुज का है तो एक समकोण त्रिभुज इस तरह बना लीजिए। और यहाँ भी देखिए फ्रेंड्स, यहाँ भी दिया है कोण सी ना, तो यहाँ सी का मान नब्बे है तो ये नब्बे अंश हो गया। अब यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, आप ए ले लीजिए, इसको बी ले लीजिए। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ बी सी का मान कितना दिया, देखिए ये बी सी का मान चार है, ए सी का मान कितना दिया, ए सी मतलब ये तीन है। अब फ्रेंड्स इसकी माध्यिका देखिए, माध्यिका का मतलब क्या होता है, माध्यिका की माप, तो माध्यिका क्या होता है कि ये माध्यिका होगा, ये माध्यिका, ठीक है, यानी इसकी लंबाई बताना है। पहले ए बी का ज्ञात कीजिए। तो देखिए ए बी एक विकर्ण है, तो देखिए विकर्ण माने ये कर्ण, ये क्या है, सॉरी दोस्तों, ये ए बी क्या है, कर्ण है। तो कर्ण के देखिए कर्ण बराबर क्या होता है, आपको फार्मूला पता होगा कि कर्ण का स्क्वायर बराबर आधार का स्क्वायर प्लस लंब का स्क्वायर, ये होता है फार्मूला। अब मार्ग देखिए ए बी का मान ज्ञात करना है, यानी ए बी का स्क्वायर हो गया, आधार कितना है, ये आधार तीन है तो तीन का स्क्वायर, लंब कितना है चार, चार का स्क्वायर कर लीजिए, ठीक है। देखिए तितली के नौ, चार चौक को सोलह, जोड़ेंगे पच्चीस होगा, यानी ए बी स्क्वायर हुआ, यहाँ पे ए बी स्क्वायर। देखिए फ्रेंड्स स्क्वायर हटाने के लिए क्या करते हैं, दोनों पक्षों का कड़ी लेते हैं, आपको पता होगा दोनों पक्षों का कड़ी, तो ए बी बराबर क्या हो जाएगा आपका पच्चीस का वर्गमूल पाँच हो जाएगा। पच्चीस का वर्गमूल कितना हुआ फ्रेंड्स, पाँच। तो देखिए आपका ए बी का मान आया पाँच, लेकिन आपका ए बी तो पूछ नहीं रहा है, इसकी माध्यिका यानी ये पूछ रहा है, तो यहाँ मान लीजिए डी। अब देखिए जो माध्यिका ये खींचा जाएगा ना, तो ए बी को दो बराबर भाग में बांटेगा, तो यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा, सी डी जो होगा माध्यिका सी डी बराबर होगा ए बी का आधा। ए बी कितना आया आपका पाँच, इसमें दो का भाग देंगे, भाग देंगे कितना होगा दो दशमलव पाँच आ जाएगा। तो इसका माध्यिका कितना आया फ्रेंड्स दो दशमलव पाँच। तो इसमें देखिए दो दशमलव पाँच कहाँ पे लिखा है, तो ऑप्शन में देखेंगे तो पहले वाला क्या हो जाएगा, इसका सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स इस सवाल को लगाना है आपको ग्यारहवें नंबर के सवाल को। देखिए इस सवाल को लगाते हैं, फिर इसके ऑप्शन को बताते हैं कि ऑप्शन क्या दिया है। पहले सवाल को लगाते हैं। देखिए कहा है कि एक समचतुर्भुज के विकर्णों की लंबाई 16 सेंटीमीटर और 12 सेंटीमीटर है, तो इस समचतुर्भुज की भुजा की लंबाई ज्ञात करना है। देखिए फ्रेंड्स जब इस सवाल को आप लगाएंगे तो देखिए कैसे लगा सकते हैं इसको। आप इस प्रकार से एक समचतुर्भुज कीजिए। देखिए ये क्या है आपका, समचतुर्भुज में चारों भुजाएं आपस में बराबर होता है, ठीक है। ये ए बी सी डी, अब इसके विकर्ण को मिलाइए, इसलिए कि विकर्ण की लंबाई दी है, इस तरह विकर्ण को मिलाएंगे तो देखिए अब समचतुर्भुज में एक खासियत याद रखिएगा कि जो विकर्ण होते हैं एक दूसरे को कितने पे काटते हैं, नब्बे अंश के कोण पे काटते हैं और एक दूसरे को समद्विभाजित भी करते हैं। देखिए लंबाई सोलह दी है, यदि हम ए सी को माने कि पूरा कितना दिया है, ये सोलह दिया है, और बी डी को माने कितना दिया है, बारह। ये पता है कि विकर्ण एक दूसरे को समद्विभाजित करता है ना, तो आधे आधा बराबर भाग में, ये बताइए सोलह का आधा क्या हो जाएगा, सोलह का आधा ये वाला आठ हो जाएगा, बारह का आधा कितना हो जाएगा, छः हो जाएगा। तो इस प्रकार से देखिए जब ये है तो इस प्रकार से समकोण त्रिभुज बन रहा है, जब समकोण त्रिभुज बन रहा है तो ये क्या हो जाएगा, नब्बे अंश के सामने का भुजा ये क्या होता है, कर्ण। तो इस समकोण त्रिभुज में आप हमेशा फार्मूला देखिए, अभी सवाल आपको बताएं, कर्ण का स्क्वायर बराबर होता है आधार का स्क्वायर प्लस लंब का स्क्वायर, ठीक है, निकालिए। देखिए कर्ण क्या है यार, ए डी का स्क्वायर, और यही ज्ञात करना है, ठीक है। यहाँ पे आधार क्या है, आधार देखिए ये मान लीजिए ये कितना है, आठ है ना, तो आठ का स्क्वायर कीजिए, प्लस लंब कितना है, ये वाला लंब हो जाएगा कितना है, छः, छः का स्क्वायर कीजिए। देखिए आठ का स्क्वायर चौंसठ, छः का स्क्वायर छत्तीस, ए डी स्क्वायर हो जाएगा, यानी ए डी बरा कितना हो जाएगा आपका, ए डी का स्क्वायर, इसको जोड़ेंगे चौंसठ में छत्तीस कितना हो जाएगा सौ। इसको वर्ग हटाने के लिए दोनों पक्षों को वर्ग लिया जाता है, आपको पता होगा ए डी बरा कितना हो जाएगा दस। अब देखिए फ्रेंड्स सौ का वर्गमूल दस होता है। अब ये ए डी है क्या फ्रेंड्स, यही तो भुजा है समचतुर्भुज का, ये क्या है भुजा है, तो कितना आएगा भुजा दस सेंटीमीटर। तो चलिए अब ऑप्शन के देखते हैं कि ऑप्शन क्या दिया है, ठीक है फ्रेंड्स। देखिए समचतुर्भुज का कितना आ गया भुजा दस, तो यहाँ पे ऑप्शन जब देखेंगे तो सेकेंड वाला क्या है दस सेंटीमीटर दिया है, इसका सही जवाब हो जाएगा। अब देखिए फ्रेंड्स इस सवाल को हल करते हैं, क्या है कि दो समरूप त्रिभुजों की भुजाएं चार अनुपात चार अनुपात नौ के अनुपात में है, तो इन त्रिभुजों के क्षेत्रफल का अनुपात, देखिए फार्मू इसका बस एक फार्मूला जानते रहिए फ्रेंड्स। यहाँ समरूप त्रिभुज दिया है ना, जब समरूप त्रिभुज दिया रहता है तो समरूप त्रिभुज का देखिए क्षेत्रफल, यानी कि क्षेत्रफल को देखिए ए से दिखाते हैं तो A one upon A two, और भुजा को एस से दिखाते हैं S one upon S two को होल स्क्वायर कर लेते हैं। यानी कि दो, जब दो त्रिभुज समरूप होता है तो उसके क्षेत्रफल जो क्षेत्रफल का अनुपात उसके भुजाओं के वर्ग के अनुपात के बराबर होता है। तो देखिए यहाँ कितना दिया अनुपात, चार अनुपात नौ, इसका स्क्वायर कर लीजिए। देखिए चार चौको सोलह, नौ नौ इक्यासी, अनुपात में लिखेंगे तो सोलह अनुपात इक्यासी। अब ऑप्शन में चलिए देखिए सोलह अनुपात इक्यासी दिया क्या है, जब ऑप्शन में देखेंगे तो इक्यासी अनुपात सोलह, थोड़ा ऑप्शन को पढ़ते समय ध्यान दीजिएगा ये वाला ऑप्शन गलत है। पहले क्या है आपका सोलह आया है ना, तो पहले सोलह अनुपात इक्यासी होना चाहिए, सोलह अनुपात इक्यासी चौथा वाला ऑप्शन सही होगा। तो इस प्रकार से ध्यान दिया जाता है सवाल लगाते समय, ठीक है फ्रेंड्स। अब देखिए फ्रेंड्स ये वाला आपका सवाल है तेरह नंबर का, इसमें भी आपको हल करके बताते हैं। यहाँ पे चार टेन थीटा बराबर तीन दिया है, देखिए इस प्रकार से जब दिया है कि चार टेन थीटा बराबर तीन, तो पहले टेन थीटा का मान यहाँ ज्ञात करें। टेन थीटा बराबर कितना होगा, तीन बटा के चार। अब देखिए टेन थीटा को क्या लिख सकते हैं, साइन थीटा बटा के कास थीटा लिख सकते हैं, और कितना होगा, तीन बटा के चार है। अब देखिए फ्रेंड्स, अब क्या सवाल क्या दिया है आपका, यहाँ ध्यान देंगे सवाल में ये है। अब इसमें जब सवाल में फ्रेंड्स ध्यान देंगे तो पहले इस सवाल को लिखते हैं, फिर इसके बाद बताते हैं। देखिए क्या है कि चार sine theta minus cos theta upon चार sine theta plus cos theta. अब देखिए साइन बटा के कास है तो हर में क्या है, कास है ना, तो यहाँ से क्या कीजिए कास थीटा कॉमन लीजिए। जब यहाँ से कास थीटा अंश में कॉमन लेंगे फ्रेंड्स तो कितना बचेगा, यहाँ से बचेगा साइन थीटा बटा के कास थीटा यहाँ पे हो जाएगा, और माइनस ये कास निकल जाएगा तो एक हो जाएगा, ठीक है। और फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए इसी प्रकार यहाँ से भी कास कॉमन ले लीजिए, जब कास लेंगे तो यहाँ पे भी साइन थीटा बटा के क्या हो सकता है, कास थीटा और प्लस एक हो जाएगा, तो कास थीटा कास थीटा आपका कट जाएगा, ठीक है। अब यहाँ क्या कीजिए फ्रेंड्स कि यहाँ साइन बटा के कास थीटा क्या लिख सकते हैं, तीन बटा के चार, तो यहाँ तीन बटा के चार माइनस एक, यहाँ पे तीन बटा के चार प्लस एक, ठीक है। सॉरी दोस्तों यहाँ पे चार भी है, देखिए यहाँ पे चार है, यहाँ पे गुणे चार हो जाएगा, ठीक है। कितना होगा, गुणे चार। अब देखिए चार से चार कटेगा, ये चार से चार कटेगा, तो ऊपर तीन माइनस एक हो जाएगा, नीचे का तीन प्लस एक हो जाएगा। देखिए तीन में से एक घटेगा दो हो जाएगा, तीन एक चार हो जाएगा, कटा दो एक दो, दो दूना के चार हो जाएगा, एक बटा के दो, तो कितना आएगा इसका आंसर, एक बटा के दो होगा। तो इसका सही जवाब एक बटा के दो, तो इसका सही जवाब कौन सा होगा, तीसरा वाला सही हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। अगला नंबर का सवाल अब ध्यान से देखिए फ्रेंड्स क्या है कि साइन पचहत्तर अंश बटा के कास पंद्रह अंश का मान क्या होगा। इसको ट्रिक्स लगाते हैं फ्रेंड्स। देखिए पचहत्तर और पंद्रह को जोड़िएगा, यदि आप जोड़ने के बाद नब्बे अंश होता है तो इसका मान हमेशा एक होता है, तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, सेकेंड वाला। इसलिए पचहत्तर में पंद्रह जोड़ेंगे तो नब्बे होगा, और जब ये नब्बे होता है तो इसका मान सदैव एक होता है। ये वाला सवाल देखा तो इस तरह से ट्रिक्स लगा लीजिएगा, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स इस सवाल को लगाना है, अब कैसे लगाएंगे ध्यान दीजिए। देखिए आपका पंद्रह नंबर का सवाल है, आपको पंद्रह नंबर का सवाल भी हल करके बताते हैं। देखिए यदि एक वृत्त का परिमाप वर्ग के परिमाप के बराबर है तो उनके क्षेत्रफल का अनुपात होगा। यहाँ भी देखिए फ्रेंड्स एक वृत्त है, ठीक है, और वृत्त जो है वृत्त वर्ग के परिमाप के बराबर है, ठीक है। वृत्त का परिमाप वर्ग का परिमाप, तो वृत्त का परिमाप का फार्मूला फ्रेंड्स आपको पता होता है टू पाई आर होता है। वर्ग का परिमाप का फार्मूला क्या होता है, चार ए होता है, फोर ए होता है। यहाँ से त्रिज्या आर ज्ञात कर लीजिए, पहले यहाँ से त्रिज्या ज्ञात कर लीजिए, तो आर बराबर क्या हो जाएगा यहाँ पे चार ए बटा के टू पाई हो जाएगा आर का मान। अब देखिए फ्रेंड्स सवाल में पूछा क्या है कि उनके क्षेत्रफल में अनुपात, यानी उनके क्षेत्रफल का मतलब होता है कि वृत्त और वर्ग के क्षेत्रफल। तो देखिए वृत्त का क्षेत्रफल का फार्मूला क्या होता है, तो वृत्त देखिए वृत्त का क्षेत्रफल का फार्मूला होता है कि पाई आर स्क्वायर, वर्ग के क्षेत्रफल का फार्मूला ए स्क्वायर होता है। बस यहाँ मान रखिए, देखिए मान रखते हैं पाई, देखिए यहाँ पे क्या है पाई है ना, यहाँ पाई तो पाई गुणे आर की जगह कितना है, चार ए बटा के टू पाई स्क्वायर कर लीजिए आर के जगह पे, और ए स्क्वायर है तो ए स्क्वायर कर लीजिए। देखिए ये पाई हो जाएगा गुणे चार के चार चौको सोलह, ठीक है, यहाँ पे एक करेंगे तो ए स्क्वायर हो जाएगा बटा के दो दुना दो का स्क्वायर करेंगे दो दुना के चार होगा, पाई का करेंगे पाई स्क्वायर हो जाएगा बटा में आपका कितना है ए स्क्वायर है तो ए स्क्वायर कर लीजिए। देखिए पाई से पाई एगो पाई से एगो पाई, देखिए चार के हम चार, चार चौको सोलह कटेगा, ए स्क्वायर से ए स्क्वायर कट जाएगा, यहाँ भी बचेगा चार बटा के एगो पाई यहाँ से बचेगा तो पाई हो जाएगा, पाई का मान रख लीजिएगा चार, पाई का मान बाईस बटा के सात होता है, ठीक है, और चार गुणे ये पलट जाएगा तो सात बटा कितना हो जाएगा बाईस हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए दो दुना के चार ग्यारह बार में देखिए कितना सात दुना के चौदह ग्यारह हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स ऑप्शन किसमें अनुपात में दिया है तो अनुपात में लिखिए। देखिए चौदह बटा के ग्यारह तो अनुपात में लिखेंगे तो कितना होगा चौदह अनुपात ग्यारह, ये वाला सही होगा, चौदह अनुपात ग्यारह याद रखिएगा। ऑप्शन में देखेंगे चौदह अनुपात ग्यारह तो ये वाला सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स अगला है आपका सोलहवां नंबर का सवाल, देखिए इसको कैसे आप लगाएंगे। देखिए दिया है कि दो गोलों के आयतनों का अनुपात चौंसठ अनुपात सत्ताईस है, तो उनके पृष्ठीय क्षेत्रफलों का अनुपात होगा। अब देखिए फ्रेंड्स पहले ये गोले के आयतनों का अनुपात दिया नहीं, यहाँ ध्यान दीजिए क्या दिया है, गोले के आयतनों का अनुपात। तो गोले का आयतन का फार्मूला क्या होता है, तो फार्मूला देखिए आयतन का फार्मूला तो चार बटा के तीन पाई आर वन का क्यू अपा दूसरे गोले का चार बटा के तीन पाई are to का क्यू बराबर कितना चौंसठ बटा के सत्ताईस लिख सकते हैं। देखिए चार बटा के तीन से चार बटा तीन कटेगा, पाई से पाई कट जाएगा। देखिए आर वन बटा के are to का क्यू बराबर चौंसठ बटा के सत्ताईस। अब यहाँ से क्यू हटाने के लिए दोनों पक्षों के क्या करेंगे, घनमूल निकालेंगे, इसका भी घनमूल निकालेंगे यहाँ से। देखिए ये घटे आर वन बटा are to बटा कितना चौंसठ का घनमूल क्या था चार और सत्ताईस का घनमूल तीन, तो इस प्रकार आर वन बटा are to का मान कितना हुआ चार बटा के तीन हुआ। अब देखिए फ्रेंड्स उनके गोले का जो पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है उसका अनुपात पूछ रहा है, तो पृष्ठीय क्षेत्रफल का फार्मूला होता है, देखिए पहले का निकाल चार पाई आर वन का स्क्वायर होता है, दूसरे का निकाल चार पाई are to का स्क्वायर। देखिए चार से चार कट जाएगा, पाई से पाई कट जाएगा, यहाँ आर वन बटा के are to का क्या हो जाएगा, देखिए इस पर भी स्क्वायर इस पर भी तो होल स्क्वायर हो जाएगा। आर वन बटा के are to का मान कितना दिया चार बटा के तीन दिया, इस पर स्क्वायर कर लीजिए। देखिए चार चौको सोलह तितली के नौ, अनुपात में लिखेंगे तो सोलह अनुपात नौ हो जाएगा, कितना होगा सोलह अनुपात नौ, इसलिए कि आंसर आपका अनुपात में दिया है तो सोलह अनुपात नौ कौन सा होगा, ये वाला आपका करेक्ट जवाब होगा। देख लीजिए यहाँ पे सोलह अनुपात नौ आया तो सोलह अनुपात नौ हो जाएगा। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे आपका सत्रह नंबर का सवाल है, फिर पहले इस सवाल को हल करते हैं, फिर इसके बाद इसका ऑप्शन दिखाएंगे। यहाँ पे क्या है, एक से दस तक की धनात्मक विषम संख्याओं का समानांतर माध्य ज्ञात करना है। देखिए समांतर माध्य जब ज्ञात करते हैं, समांतर माध्य पहले एक से दस तक कितने भी संख्या है धनात्मक में तो एक से दस तक, देखिए आपका एक हो जाएगा पहले तो, इसके बाद विषम संख्या तीन होगा, तीन के बाद पाँच होगा, पाँच के बाद सात, सात के बाद नौ, ये हो गया। कितनी संख्या, एक दो तीन चार पाँच। तो आपको पता है कि सभी पदों का योग बटा के पदों की संख्या, तो एक दो तीन चार पाँच संख्या, तो पाँच का भाग दे लीजिए। यही समांतर माध्य का फार्मूला होता है कि सभी पदों का योग बटा के पदों की संख्या जोड़ लीजिए। जब जोड़ेंगे फ्रेंड्स देखिए तीन एक चार पाँच नौ कितना, पाँच जोड़ेंगे नौ हो जाएगा नौ और सात सोलह पाँच नौ पच्चीस, पच्चीस बटा कितना हो जाएगा पाँच, पाँच का भाग देंगे कितने बार में पाँच, इसका समांतर माध्य कितना होगा पाँच। अब चलिए इसके ऑप्शन को देखते हैं। तो फ्रेंड्स समांतर माध्य पाँच आया था तो इसका जवाब क्या होगा आपका, चौथा वाला सही हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए आपका अट्ठारह नंबर का है कि माध्यिका को आलेखीय विधि द्वारा निम्न में से किससे प्राप्त किया जाता है। देखिए फ्रेंड्स जब माध्यिका का आलेखन खींचते हैं तो इस प्रकार होता है, और जब इस तरह खींचते हैं तो इस प्रकार से क्या आता है, तोरण के रूप में, इसे क्या बोलते हैं तोरण, तो इस प्रकार से आता है। तो इसका क्या हो जाएगा, पहले वाला सही जवाब। माध्यिका किस तरह आलेखन खींचते हैं तो क्या उसमें आता है, तोरण आता है ना, तो ये वाला आपका इसका पहले का हो जाएगा आंसर, ठीक है, यानी कि अठारहवां का पहला। अब देखिए फ्रेंड्स उन्नीस नंबर का सवाल है आपके पेपर के लिए, ये भी इंपॉर्टेंट है। देखिए क्या है, यदि कुछ प्रेक्षणों का माध्य सत्ताईस है, बहुलक पैंतालीस है, तब माध्यिका होगा। अब देखिए फ्रेंड्स इसका माध्यिका ज्ञात करना है तो कैसे ज्ञात करेंगे। अब देखिए फ्रेंड्स जब इसका माध्यिका ज्ञात करना है तो ध्यान से देखिए, पहले इसका फार्मूला पता होना चाहिए। तो देखिए ये बहुलक होगा आपका, क्या होगा बहुलक, बहुलक बराबर क्या होगा फार्मूला, तीन गुणे माध्यिका, तीन गुणे माध्यिका माइनस दो गुणे माध्य, ये फार्मूला होता है फ्रेंड्स इसका, ठीक है। अब देखिए बहुलक दिया है यहाँ पैंतालीस कर लीजिए, तीन गुणे माध्यिका कितना दिया, माध्यिका माध्यिका ज्ञात करना है तो माध्यिका रहने दीजिए इसी तरह, माइनस दो गुणे माध्य कितना दिया है, माध्य देखेंगे सत्ताईस दिया, सत्ताईस कर लीजिए, यहाँ पे पैंतालीस हुआ, यहाँ तीन गुणे माध्यिका हुआ। देखिए सत्ताईस का गुणा दो सात चौदह, दो दूना चार एक चौवन हुआ, इसको पक्षांतर करेंगे तो पैंतालीस प्लस चौवन हो जाएगा, यहाँ पे तीन गुणे माध्यिका होगा। देखिए इसमें जोड़ेंगे तो कितना होगा, पाँच चार नौ पाँच चार निन्यानवे, ये गुणा में पक्षांतर तो बटा में आएगा तो ये माध्यिका हो जाएगा। तीन कम तीन लिखना कितने बार में, तैंतीस बार में कटेगा, तो माध्यिका कितना आया आपका तैंतीस ना, माध्यिका फ्रेंड्स कितना आया आपका, देखिए यहाँ पे तैंतीस लिखा है, कितना लिखा है तैंतीस, तो माध्यिका कितना आ गया आपका फ्रेंड्स तैंतीस। तो इसमें देखिए तैंतीस दिया है कहीं पे, तो फ्रेंड्स देखेंगे तो आपका दूसरा वाला सही जवाब हो जाएगा। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे क्या है आपका कि वर्गीकृत आंकड़ों की से अधिक प्रकार और से कम प्रकार की संचयी बारंबारता वक्रों के प्रतिच्छेद बिंदु के भुज से आंकड़ों का प्राप्त होना, ये किसमें से अधिक प्रकार और से कम प्रकार आपका किसमें आता है, केवल और केवल माध्यिका में आता है, माध्यक में आता है, या माध्यिका बोलिए या माध्यक बोलिए, तो इसका सही जवाब सेकेंड वाला हो जाएगा। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे आपका बीस नंबर का जो बहुविकल्पीय प्रश्न था आपको टोटल हल करा हल करा है। अब चलिए खंड ब में जो पचास नंबर का खंड ब में ये पचास नंबर का आएगा, जिसे उत्तर पुस्तिका पर लिखना होगा। इन प्रश्नों को आपको बताते हैं और इसका पार्ट टू लाएंगे तो उसमें आपको क्या करेंगे, इसका पूरा हल करा देंगे। पहले आप प्रश्न को देख लीजिए। पहला प्रश्न आपका क्या है पेपर का, यही आने वाला है। देखिए, दो क्रमागत धनात्मक पूर्णांकों गुणनफल दो से विभाज्य, यह कथन सत्य है या असत्य का, इस प्रकार से प्रश्न आएगा, ठीक है। अगला है, यदि काट थीटा सात बटा के आठ तो one plus sine theta one minus sine theta upon one plus cos theta one minus cos theta का मान ज्ञात करना, ये सवाल आपका है, ठीक है। अगला देखिए, एक शंकुकार बर्तन जिसकी आंतरिक व्यास 10 सेंटीमीटर ऊंचाई 24 सेंटीमीटर है, पानी से भरा है। पानी को एक बेलनाकार बर्तन जिसका आंतरिक व्यास 20 सेंटीमीटर में डाला जाता है तो बेलनाकार पात्र में, देखिए जो प्रश्न है फ्रेंड्स आप इसको हल कीजिएगा और यदि नहीं आता है तो कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा, इसका हम पार्ट टू लाएंगे और उसमें टोटल इसका हल करा देंगे, ठीक है। देखिए डाले गए पानी की ऊंचाई ज्ञात करना था। अब देखिए अगला क्या आपका, निम्न आंकड़ों का समानांतर माध्य ज्ञात करना है। ये वर्ग अंतराल दिए बारंबारता, इसका आपको क्या करना है, समांतर माध्य। ये हर साल बोर्ड के एग्जाम में पेपर में फ्रेंड्स आता रहता है, तो इस प्रश्न को आप अच्छे से तैयारी कर लीजिए जितने प्रश्न आपको बता रहे हैं यहाँ पे। देखिए आपका अगला है कि बिंदु माइनस चार कमा छः, बिंदु माइनस छः कमा दस और तीन कमा माइनस आठ को जोड़ने वाले रेखाखंड को किस अनुपात में विभाजित करता है, ये भी प्रश्न आपके बोर्ड के एग्जाम में बार बार पूछा जाता है। अगला है कि के का मान ज्ञात कीजिए यदि बिंदु ए दो कमा तीन, बी बी वाला जो दिया है चार कमा के और सी कामा माइनस तीन संरेखी, आपको संरेख वाला जरूर प्रश्न पढ़ के जाना चाहिए, ये भी प्रश्न आपके बोर्ड के एग्जाम में आता रहता है। 2024 में हंड्रेड परसेंटेज ये सवाल संरेख वाला आएगा फ्रेंड्स, ठीक है। अगला है कि निम्नलिखित में से किन्हीं पांच खंडों को हल करना है। यहाँ पे आपके जितने भी खंड दिया है उसमें से टोटल केवल पांच खंड ही करना है। देखिए पहला है कि ग्राफ द्वारा जांच कीजिए कि रैखिक समीकरण युग्म दो एक्स प्लस वाई माइनस छः बराबर जीरो, चार x minus two y minus चार बराबर जीरो संगत है। यदि ऐसा है तो ग्राफी विधि द्वारा इसको हल करना था। चार नंबर का प्रश्न आया आएगा, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स अगला है आपका कि दो संख्याओं के वर्गों का अंतर 180 है, छोटी संख्याओं का वर्ग बड़ी संख्या का आठ गुना है, दोनों संख्या ज्ञात कीजिए, चार नंबर का आएगा, ठीक है फ्रेंड्स। अब देखिए अगला है कि चार सेंटीमीटर त्रिज्या के एक वृत्त पर छः सेंटीमीटर त्रिज्या के एक संकेंद्रित वृत्त के किसी बिंदु से एक स्पर्श रेखा की रचना कीजिए और उसकी लंबाई माप कर लिखिए। कितने नंबर का, चार नंबर का। इन प्रश्नों को फ्रेंड्स आप जरूर तैयार कीजिएगा, ठीक है। देखिए दो खंभे जिनकी ऊंचाई छः मीटर और ग्यारह मीटर है तथा ये समतल भूमि पर खड़े हैं, यदि इनके पाद बिंदुओं के बीच की दूरी बारह मीटर है तो इनके ऊपरी सिरों के बीच की दूरी ज्ञात कीजिए। चार नंबर का ये भी प्रश्न रहेगा आपका।
अगला है कि किसी स्कूल की कक्षा यक्स की इक्यावन लड़कियों की ऊंचाइयों का एक सर्वेक्षण किया गया और निम्नलिखित आंकड़े प्राप्त किए गए। ये ऊंचाई है, लड़कियों की संख्या है। माध्यक की, माध्यक आपको क्या ज्ञात करना है, माध्यक ज्ञात करना है चार नंबर का। तो ये जितने भी प्रश्न आपको बता रहे हैं आपको इन सबको हल करना है। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं कि कैसा प्रश्न आने वाला है। देखिए अगला नंबर का है, यदि नीचे दिए हुए बंटन का माध्यक अट्ठाईस दशमलव पाँच हो तो यक्स और वाई का मान ज्ञात कीजिए। प्रश्न आपके बोर्ड के एग्जाम में हंड्रेड परसेंटेज आएगा फ्रेंड्स, इसको तैयार कीजिए। आपको माध्यक, बहुलक और समांतर माध्य ये तीनों में से आपके बोर्ड के एग्जाम में हर साल प्रश्न पूछता है, ठीक है। कितने नंबर का, चार नंबर का। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे तीसरा नंबर का सवाल है कि निम्न समीकरणों के युग्मों को रैखिक समीकरण के युग्म में बदल कर हल कीजिए। आपको रैखिक समीकरण में इसको बदलना है, फिर इसको हल करना है। ये छह नंबर का प्रश्न आने वाला है। अथवा में दिया है, यदि ये प्रश्न नहीं आ रहा तो ये प्रश्न आएगा, तो दोनों में से किसी एक को ही हल कीजिएगा। देखिए क्या है कि तीन वर्ष पूर्व रहमान की आयु का व्युत्क्रम और अब से पाँच वर्ष बाद आयु के व्युत्क्रम का योग एक बटा तीन है, उसकी वर्तमान आयु ज्ञात कीजिए। इन दोनों प्रश्नों में से किसी एक का ही आपको आंसर देना है, जो कि छह नंबर का रहेगा। इसी प्रकार से चौथा नंबर का सवाल है फ्रेंड्स कि एक बहुमंजिली भवन के शिखर से देखने पर एक आठ मीटर ऊंचे भवन के शिखर और तल के अवनमन कोण क्रमशः तीस अंश और पैंतालीस अंश है। बहुमंजिली भवन की ऊंचाई और दो भवनों के बीच की दूरी ज्ञात कीजिए। छह नंबर का यह भी प्रश्न आने वाला है, अथवा में या ये प्रश्न कीजिए या अथवा में दिया इस वाले प्रश्न को हल कीजिए। भूमि के एक बिंदु P से एक दस मीटर ऊंचे भवन के शिखर का उन्नयन कोण तीस अंश है। भवन के शिखर पर एक ध्वज को लहराया गया है और P से ध्वज के शिखर का उन्नयन कोण पैंतालीस अंश है। ध्वज दंड की लंबाई और बिंदु P से भवन की दूरी ज्ञात कीजिए। अब कड़ी का मान एक दशमलव सात तीन दो दिया है आपको। ये छह नंबर का प्रश्न इन दोनों में से किसी एक को ही करना है। अब देखिए फ्रेंड्स अगला है कि एक बर्तन एक उल्टे शंकु के आकार का है, इसकी ऊंचाई आठ सेंटीमीटर और इसके ऊपरी सिरे की त्रिज्या पाँच सेंटीमीटर है। यह ऊपर तक पानी से भरा हुआ है। जब इस बर्तन में शीशे की कुछ कुछ गोलियां जिनमें प्रत्येक जीरो दशमलव पाँच सेंटीमीटर त्रिज्या वाला एक गोला है डाली जाती है तो इसमें से भरे हुए पानी की एक चौथाई भाग बाहर निकल जाता है। बर्तन में डाली गई शीशे की गोलियों की संख्या ज्ञात कीजिए। कितने नंबर का, छह नंबर का। यदि यह प्रश्न नहीं आ रहा है तो अथवा में दिया इस प्रश्न को आप हल कर सकते हैं। एक गोलाकार कांच के बर्तन की एक बेलन के आकार की गर्दन है जिसकी लंबाई आठ सेंटीमीटर है और व्यास दो सेंटीमीटर है, जबकि गोलाकार भाग का व्यास आठ दशमलव पाँच सेंटीमीटर है। इसमें भरे जा सकने वाले पानी की मात्रा माप कर एक बच्चे ने यह ज्ञात किया कि इस बर्तन का आयतन तीन सौ पैंतालीस वर्ग सेंटीमीटर है।
जांच कीजिए कि उस बच्चे का उत्तर सही है या नहीं, यह मानते हुए कि उपयुक्त मापन आंतरिक मापन है, पाई का मान तीन दशमलव एक चार छः नंबर का। तो इस प्रकार से फ्रेंड्स जितने भी प्रश्न आपके पेपर में आने वाले हैं और ये हंड्रेड परसेंट दो हज़ार चौबीस के पेपर में आएगा फ्रेंड्स, ठीक है। तो इस प्रश्न पत्रों को एक दो बार आप हल कर लीजिएगा, ठीक है, ज़रूर हल करके जाइएगा। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।